बीजे बीपी लगातार ये कहती रहती है कि हम अपने मैनिफेस्टों में ये सब आपको दिखा रहे थे, आपको पता था जिसमें उन्होंने कहा होगा कि हम अनर्सी लागू करेंगे देश में, कोई एक भाषन शुना दीचे उनका कोई एक भाषन आप अपनी टीवी पे चला दीजिए जिसमें उन्होंने कहा होगा कि हम अनर्सी लागू करेंगे देश में, कोई एक भाषन शुना दीचे आप सभी को ये बरोसा दिलाने के लिए आया हूँ कि नेशनल रजिस्टर आप सिटीजन्शिप, एन आर्सी, आपको फिर से बरोसा देता हूँ, कोई भी हिंदुस्तानी नागरिक, कोई भी भारतिय नागरिक उसमें से नहीं छुटेगा, ये मैं आपको विश्वात दिलाता हमने उसको इमानदारी से आगे बढ़ाने का प्रयास किया, और एन आर्सी के बाद अनुभव आया है कि ये चित्र भड़ा चिंता जनक है, अगर चिंता जनक चित्र है, तो देश में इसकी चर्चा होनी चाहिए, और दुनिया में क्या कोई देश ऐसा होगा, जो धर्मशा सटीजन्सिप का रेजिस्ट्रेशन नहीं किया, सटीजन्सिप का रेजिस्ट्रेशन नहीं बना गया, किसी को का इडेंटिटी नहीं है, सतर साल तक जिनोंने नहीं किया, वो पापी है, वो गुनेकार है, उनको पूछना चाहिए, जो इमानदारी से देश की भलाई के प्रुवागे